कि हेलो गाइज वेल्कम तो मैं चैनल दोस्तों आज की वीडियो में देखने वाले हैं कि जो मेरा रूम होती है उसके अंदर हम लोग पेंट करते हैं प्राइमर लगाते हैं कोटिंग करते हैं तो उस कोटिंग करने के लिए पेंट करने के लिए प्राइमर करने के लिए कितना खर्चा लगेगा वह हम जानेंगे अगर आप एक मकान मालिक है तो आपको यह चीज बहुत धान देने बाले चीज़ है कि जब पेंट कराने से पहले अगर आपको उसका कॉस्ट आपको जान लेते तो अगर आपको पता हो जाती है तो क्या करेंगे आपके लिए आसानी होगा उसे हिसाब से आप पैसा का मैनेज कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो अगर आप साइट इंजिनियर है अगर एक मकान मालिक है तो आपके लिए वीडियो बहुत हैलफुल हो सकती है तो इस वीडियो को आपको स्कीप मत करिएगा वीडियो को अंदक देखिए और अभी अधिक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें इससी क्या होगा कि मैं नए ने वीडियो का अपडेट्स आपको मिलता रहेगा ठीक है दोस्तों तो चलिए आज का वीडियो सुरू करते ह कि दोस्तों अगर आप एक घर बना रहें तो घर बनाने के बाद जब घर प्रोपरली कंस्ट्रक्ट हो जाता है तो प्लास्टिंग करने के बाद हम लोग क्या करते हैं पेंट लगाते हैं तो पेंट में कितना खर्चा परेगा यह जो मैं आज एक थम्रूल बताने जा रहा हूं उस थम्रूल को आप यूज करके एक इस्टिमेट कॉस्ट निकाल सकते हैं ठीक है दोस्तों तो सबसे पहले मैं बात करूंगा वाल पुटी का जो वाल पुटी जब हम करते हैं तो उसमें जो खर्चा लगती है यहनिका अगर आप डबल कोट का वाल पुटी कर करते हैं तो उसमें आपका बारा से लेखे सुलार पर इसकोर फिट पॉर केजी इतना आपका वाल पुटी लग सकती है यहनिकी डबल कोट के लिए बारा से लेके स्कुर्च पाइसिए पर पर केजी आपको वाल पुटी में लग जाएगा ठीके दोस्तवा तो नेक्ष आती है तिरपा यहनि कि आप री कोट करते हैं तिर पेल कोड करते हैं तो उसके अन्दर आपको खरचा प्लिफ़्ट से लेकर 13 पर कोड में लग जाएगा तो नेक्स आती आपकी प्राइमर की जो एक प्राइमर की लिए 110 रुपया से लेके 145 रुपया स्क्काइर फीट पर लिटर है तो थे को नेक्स्ट आती है आपकी पेंट की पेंट में आपको ख़र्चा पर जाएगा वह सिक्स्टी फाइब से लेके 95 स्क्वार्फ फिट पर लिटर इजो मैं आपको बताया है यह सकते हैं और निकालने के बाद आपको यह पता चले जो मेरा इसमें ख़र्चा होगा कितना होगा इसकी अंदर आपको सबसे पहले क्या करनी और इसमें जो मैं आपको लेवर का जो कोस्ट है वह मैंने एड़ नहीं किया है ठीक है कि लेवर का कॉस्ट जो है वह एकॉर्डिंग टुद लोकेशन इभारी करते लिए ठीक है दोस्तों लेकिन जो मैं आपको बताया वाल पुटी और प्रैमर का वह इस से ज्यादा आपको कॉस्ट नहीं परेगी हो सकती इसमें उ ठीक है दोस्तों तो आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो आज का पसंद आया तो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करतें और साथ में इस वीडियो को ज्यादा सा ज्यादा सेयर करतें ठीक है दोस्तों तब तक लिए फिर मिलतें नेक झाल झाल